हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आप सभी लोगों का स्वागत है Volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की तो ये हमारी Geography का जो हमारी NCERT की लेक्चर चल रहे हैं, जो NCERT सीरीज़ है, उसी में सिक्स्थ क्लास की जो Geography हमने स्टार्ट की थी उसका सेवन्थ चैप्टर है our country India, हमारा भारत, उसके बारे में जो फिजिकल स्ट्रक्चर है जिसका ओवरव्यू यहाँ पे लेने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि भारत के क्या-क्या फिजिकल फीचर हैं। हमारे इंडिया के अगर हम बात करें तो फिजिकल स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे बात करेंगे कहाँ पे हमारे माउंटेन्स हैं, कहाँ पे थार डेजर्ट है, कहाँ पे हमारे यहाँ पे, अ, प्लेन्स का इलाका है जो काफ़ी प्रोस्परस है, जहाँ की अगर सोइल की बात करें, कहाँ पे प्लेट्यू है, कहाँ पे हमारे आइलैंड्स हैं, तो उन सब की लोकेशन के बारे में यहाँ पे जानेंगे। स्टूडेंट्स, ये तो हमारा जो बेसिक चैप्टर्स हैं। अगर हम बात करें कि जो हायर स्टैंडर्ड की जब NCERT हम कंप्लीट करेंगे तो उस समय में जब हम हैं इनके बारे में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर हम बात करें माउंटेन रीजन, जो हिमालयन रीजन है उसकी अगर हम बात करें, अरावली की अगर हम बात करें, तो इन सभी जो माउंटेन्स हैं, ये जो सभी प्लेट्यूज हैं, प्लेट्यूज के अंदर कौन-कौन से रीजन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, किन-किन में क्या-क्या मिलता है, मिनरल से रिलेटेड बात करें, सोइल कैसी है वहाँ की, रेनफॉल कैसी होती है, तो इन सब टॉपिक्स के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हायर स्टैंडर्ड की जो बुक्स हैं उनको जब हम रीड करेंगे, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की जो बुक्स हैं, इसके अलावा जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं जिनको जब हम डिस्कस करेंगे तो उसी समय में इन सब जो टॉपिक्स हैं इन सबको भी वहाँ पे डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें NCERT सीरीज़ में, बहुत सारे स्टूडेंट्स कभी-कभी कमेंट करते हैं या मेल करते हैं, उसमें बताते हैं कि आप जो सिक्स क्लास के NCERT से क्यों स्टार्ट कर रहे हो, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के NCERT आप कंप्लीट करवाइए। तो स्टूडेंट्स, किसी भी अगर बिल्डिंग की बात करें तो उसकी नींव जितनी मजबूत होगी उतना ही अच्छा होगा। हो सकता है कि कुछ बच्चे काफ़ी एडवांस स्टेज में हों, हो सकता है कि कुछ बच्चों ने काफ़ी अच्छे से रीड कर रखा हो। इसी वजह से हम जो NCERT सीरीज है इसको स्टार्ट किए हैं कि बेसिक जो न-, बेसिक नींव है सिक्स क्लास की जो बुक है वहाँ से हमको कंप्लीट करना है। स्टूडेंट्स, इसका बिहाइंड में रीज़न ये भी है, हो सकता है कि कल हमको रिग्रेट हो कि सिक्स सेवन्थ क्लास की NCERT से कोई टू द पॉइंट एक कोई क्वेश्चन आ गया, तो ऐसा कुछ ना हो, इसलिए जो शॉर्ट शॉर्ट जो, जो भी पॉइंट्स हैं उन सबको हम डिस्कस करके जा रहे हैं। हमने देखा था कि 2021 की प्रीलिम्स के अंदर में, 2021 की प्रीलिम्स के अंदर में एक सेवन्थ क्लास की जो Geography है उससे एक क्वेश्चन आया था, जो नदी वाला जो क्वेश्चन हो सकता है वो का आपको हायर स्टैंडर्ड बुक्स में भी मिल जाए, बट एक सेवन्थ क्लास की जो बुक है उसके अंदर भी वो मेंशन है। तो स्टूडेंट्स, ये शो करता है कि आपको जो बेसिक नॉलेज है वो होनी चाहिए। इसीलिए हम सिक्स क्लास की NCERT, जो जितनी भी NCERT हमारे एग्जाम के पर्पज़ से इंपॉर्टेंट हैं और ट्वेल्थ तक इनको जो भी NCERT हैं इनको यहाँ पे हम कंप्लीट करेंगे। इसके अलावा जितनी भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनके रिलेटेड भी हमने वीडियो चला रखे हैं, जैसे पॉलिटी की लक्ष्मीकांत से रिलेटेड हमारे वीडियोस चल रहे हैं, लेक्चर्स कंटिन्यू अपलोड किए जा रहे हैं आपको रेगुलर बेसिस पे। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि हमने जो सतीश चंद्रा बुक है वो भी हमने स्टार्ट की है, तो इसी वजह से हम एन सी ई आर टीज़ को साथ साथ कंप्लीट करवा रहे हैं। हो सकता है कि नवंबर तक, नवंबर के एंड तक आपका कंप्लीट कोर्स यहाँ पे अपलोड कर दिया जाए। इसी के साथ वहाँ उसके बाद में रिवीजन क्लासेज स्टार्ट की जाएंगी, आपको रिवीजन करवाया जाएगा कंटिन्यू। 2023 के लिए जो भी हमारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज होंगे, हम करंट अफेयर की बात करें, हम अगर बात करें कि जो टेस्ट सीरीज की बात करें, हैंड आउट्स की बात करें, डेली प्रैक्टिस के, के वाले क्वेश्चंस की बात करें, तो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे अपलोड की जाएगी। डेली क्विज आपको अपलोड की जा रही है डेली बेसिस पे, वो भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उन सबको भी आप देखते रहिए स्टूडेंट्स। तो आज का जो लेक्चर है उसको स्टार्ट करते हैं। our country India, हमारा भारत कैसा है? हमारा भारत सबसे अच्छा है। वैसे तो अगर हम बात करें कि our country India, इसके क्या-क्या फीचर्स हैं, तो उन सब के बारे में यहाँ पे हम देखते हैं। स्टूडेंट्स, इसको स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमको इंडिया का जो लोकेशन है उसके बारे में पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स आप देखिए, हमारे जो नाइबर कंट्रीज हैं उनके बारे में हमको स्पेशल पता होना चाहिए। यहाँ पे हम बात करें कि हमारा ही एक जो भाई है, पुराने जो भाई लोग थे हमारे, जो पार्टीशन की वजह से अलग हो गए, जो हैं पाकिस्तान है वेस्टर्न साइड में, एक बांग्लादेश है जो इंडिया के द्वारा ही, इंडिया का ही ब्रेन चाइल्ड था, Indian prime minister Indira Gandhi का ही ब्रेन चाइल्ड था। उस समय में इंडिया यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एट्रोसिटीज़ की जा रही थी वेस्टर्न पाकिस्तान के द्वारा, तो इसको क्रिएट किया गया। नेपाल है वो हमारा जो नाइबर कंट्री है, नेपाल एंड भूटान हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। नेपाल अभी प्रेजेंट समय में कुछ इंटरनेशनल रिलेशंस अगर आप फॉलो करते हो, लिटिल बिट होस्टाइल है नेपाल हमारे से, बट वो कोई बात नहीं, वो हो सकता है कि कुछ समय बाद फिर वापस से आ जाए इंडिया की तरफ ही। अभी भी जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। इसके अलावा हम बात करें कि श्रीलंका है, मालदीव है, म्यांमार है, हमारा चाइना है, अफगानिस्तान हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, बेसिकली वो है तो हमारा ही कश्मीर, उसका जो हिस्सा है उस हिस्से से जो बेसिकली वो जो कस जो अफगानिस्तान है वो टच करता है, जिसको उसकी जो बाउंड्री लाइन है उसको बोला जाता है दुरुंद। तो स्टूडेंट्स हमको ये पता होना चाहिए इंडिया की लोकेशन कहाँ है। इंडिया की लोकेशन एक इंपॉर्टेंट ये भी है कि इंडियन ओशियन के अंदर इंडिया का काफ़ी ज़्यादा जो कोस्टल लाइन है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ये स्टूडेंट्स शो करता है कि इंडियन ओशियन के, इंडियन ओशियन के अंदर में इंडिया का डोमिनेशन वो होना चाहिए। इसके लिए इंडिया के द्वारा बहुत सारे इनिशिएटिव्स भी लॉन्च किए गए हैं। अगर आप करंट अफेयर्स को फॉलो करते हो तो वो आपको पता होगा। तो ऐसे बहुत सारे जो इनिशिएटिव हैं वो लॉन्च किए गए हैं इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा कि जिसके थ्रू इंडियन ओशियन में जो प्रेजेंस है इंडिया का जो दिखना चाहिए प्रेजेंस वो होना चाहिए। यहाँ आइलैंड कंट्रीज हैं उनके साथ में हमारे अच्छे जो रिलेशंस हैं वो अच्छे होने चाहिए। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं वो जो लॉन्च की गई हैं इंडिया के द्वारा।
तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम देखते हैं कि इस चैप्टर में क्या-क्या बताया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, अगर हम फिजिकल स्ट्रक्चर के बारे में देख रहे हैं तो स्टूडेंट्स हमको यहाँ पे जो अक्षांश और देशांतर जो रेखाएं हैं उनके बारे में पता होना चाहिए कि यहाँ से कौन सी क्रॉस करती हैं, हमारे सबसे ईस्ट में कौन सी है, वेस्ट में कौन सी है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो 82 एंड हाफ है वो कहाँ से क्रॉस करता है, मिर्ज़ापुर जो सिटी है, हमारे जो करक रेखा है, करक रेखा की बात करें तो उसको बोलते हैं 23 एंड हाफ जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कहाँ से क्रॉस करती है, तो उसके बारे में हमको पता होना चाहिए। आप अपने एटलास के अंदर भी इन सब चीज़ों को बनाइए, मार्क कीजिए अपने एटलास के अंदर, प्रॉपरली मार्क कीजिए। आप इनको एक हाईलाइटर की वजह से मार्क कीजिए, उससे मार्क करोगे तो आपको पता होगा कि कौन-कौन से स्टेट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कौन-कौन से स्टेट से इंडियन स्टैंडर्ड जो टाइम पीरियड के लिए इंपॉर्टेंट है 82 एंड हाफ है वो क्रॉस करती है। इन सब के बारे में जब आप मार्क करोगे ना स्टूडेंट तो आपको बेसिकली पता लगेगा कौन-कौन से स्टूडेंट स्टेट्स के थ्रू ये पास करती है। दूसरा आपको इम्पोर्टेंट यहाँ पे ये जानकारी पता लगेगी कि एग्जाम में भी कभी-कभी इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, प्रेजेंट समय में नहीं पूछे जा रहे हैं, पहले पूछ लिए जाते थे कि जो इक्वेटर है उसके ईस्ट में कौन, इक्वेटर के नॉर्थ में कौन से होंगे, अगर हम बात करें साउथ में कौन-कौन से सिटीज होंगे, इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते थे। आपको पता होना चाहिए। एक बार जो 2014 के अंदर एक क्वेश्चन आया था, 2014 में एक क्वेश्चन आया था कि जो अंडमान एंड निकोबार को कौन सी जो लाइन है वो क्रॉस करती है, तो 10 डिग्री है, यहाँ पे 23.5 है तो यहाँ 10 डिग्री क्रॉस करती है स्टूडेंट्स। तो ये सब चीज़ें हमको पता होनी चाहिए। स्टूडेंट्स यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं तो इंडिया जो कंट्री है, सबसे इम्पोर्टेंट इंडिया के लिए जो है वो यहाँ की डाइवर्सिटी है। इंडिया इतना डाइवर्स कंट्री है, इतना डाइवर्स कंट्री है स्टूडेंट्स कि यहाँ पे हर 8 किलोमीटर में बोली का जो लहजा है, जो डायलेक्ट है वो चेंज हो जाता है, पहनावा चेंज हो जाता है, खाने का जो टेस्ट है वो चेंज होता है। हर 10 जो 8 कोस पे बदले वानी, 10 कोस पे बदले पानी, ऐसा कुछ एक बात बोली जाती है हिंदी के अंदर में कि एक लोकल डायलेक्ट, लोकल एक मुहावरा, लोकोक्ति जो होती हैं वो बोली जाती हैं कि हर 8 कोस पे बदले वाणी और 10 कोस पे बदले पानी। जो वाटर का जो टेस्ट है, लोकल वाटर जो होता था, आजकल तो प्रेजेंट समय में तो आरओ की वजह से आप सभी जगह यूनिफॉर्म वाटर है, बट पहले जब हर 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर के ऊपर वाटर का जो टेस्ट है, ओरिजिनल जो वाटर होता था जो ज़मीन का, उसका जो टेस्ट है वो चेंज होता था। वाणी, वाणी मीन्स द लैंग्वेज, लैंग्वेज जो डायलेक्ट का जो तरीका है, आपने देखा होगा, आप कोई भी स्टेट को देख लीजिए, आप अगर बात करेंगे कोई भी स्टेट को, अगर आप राजस्थान की भी बात करते हो तो राजस्थान के अंदर बहुत सारी जो लैंग्वेज है उसमें डिफरेंस है। जो अगर हम देखें नॉर्थ ईस्टर्न राजस्थान है, जो ये एन सी हरियाणा से जो टच करता हुआ राजस्थान है, जिसके अंदर अगर हम बात करें जयपुर का कुछ हिस्सा है, अलवर का कुछ हिस्सा है, यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। अगर आप देखेंगे ईस्टर्न राजस्थान में भरतपुर, धौलपुर, यहाँ पे यूपी का टच आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो हम देखेंगे कि कोटा जो एजुकेशन के रूप में काफ़ी फेमस है, तो वहाँ पे भी जो लैंग्वेज का जो डायलेक्ट है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। वेस्टर्न राजस्थान की जो लैंग्वेज है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। ऐसा आपको हर एक स्टेट के अंदर देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स। जो ये है इसको बोलते हैं डायलेक्ट, लैंग्वेज नहीं बोलते, डायलेक्ट बोलते हैं कि डायलेक्ट के अंदर किस तरीके से चेंज आता है, जो बोली होती है, बोलने का तरीका होता है। अगर आप बात करोगे हरियाणा की, तो हरियाणा के अंदर जो सदर्न हरियाणा है उसकी जो बोलने का जो तरीका है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। नदर्न हरियाणा का कम्प्लीटली डिफरेंट है। पंजाब के अंदर भी ये वेरिएशन है। तो इस तरीके से इंडिया का जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो है इंडिया की डाइवर्सिटी। इसी तो इसीलिए तो कहा जाता है हम इतने डाइवर्स होके भी हमारे अंदर एक यूनिटी है, हम सभी एक इंडियन हैं, हम सभी यहाँ पे एक भारतवासी हैं। तो वो शो करता है हमारा यूनिटी इन डाइवर्सिटी, जो हमारा एक कॉन्सेप्ट है उसी को शो करता है। तो इंडिया एक वास्ट ज्योग्राफिकल एक्सपेंस एक्सपेंड कंट्री है, काफ़ी लंबा चौड़ा कंट्री है। इन नॉर्थ इंडिया में, नॉर्दर्न एरिया में है। यहाँ के इसके नॉर्दर्न एरिया की बात करें, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गिरता है बेसिकली। और अगर हम इसके नॉर्दर्न एरिया की बात करें तो यहाँ पे लोफ्टी हिमालयाज हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों की जो श्रृंखलाएं हैं जो हिमालय की वो हैं। अगर हम बात करें कि अरेबियन सी इसके वेस्ट में है, बे ऑफ बंगाल इसके ईस्ट में है, इंडियन ओशियन इसके साउथ में है, और जो इसके जो स, स, इंडियन पेनिनसुला है उसको ये कम्प्लीटली टच करता है, उसको ये वॉश करता है। कि कभी-कभी जो हिंदी में आपने कभी रीड किए होंगे बचपन में, तो वो बोला जाता है कि भारत वो देश है कि इसके चरणों को कंटिन्यू इंडियन ओशियन के द्वारा जो भारतीय महासागर है उसके द्वारा चरणों को कम्प्लीटली धोया जाता है, वॉश किया जाता है। ये हमारा एक हिंदी में हमारे कंट्री को जो, जो सुशोभित करने के लिए जो बातें बोली जाती हैं उनमें ये बात बोली जाती है। इंडिया के अगर एरिया की बात करें स्टूडेंट, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है, जिसमें नॉर्दर्न से सदर्न का जो एक्सटेंस है वो 3200 किलोमीटर है। अगर हम अरुणाचल से और गुजरात के जो कच्छ रीजन है वहाँ की बात करें 2900 है। तो जो ज़्यादा जो लेंथ है वो इंडिया की नॉर्दर्न से साउथ है, ये आपको पता होना चाहिए। ये कम्प्लीटली जो राइट फिगर नहीं है, ये जो आपको अप्रोक्सीमेट बताया गया है कि इतना इतना यहाँ पे चेंज है। अगर हम बात करें कि इसमें जो लॉफ्टी माउंटेन्स हैं नॉर्दर्न इंडिया में, ग्रेट इंडियन डेजर्ट है जो आपको वेस्टर्न राजस्थान के अंदर में, गुजरात का कुछ हिस्सा वो आपको मिलेगा यहाँ पे। नॉर्दर्न एरिया में प्लेन्स हैं, काफ़ी प्रोस्परस एरिया है, वहाँ पे जो नदियों का संगम है, नदियों के द्वारा लाई गई जो सेडिमेंट्स हैं उनको वहाँ पे प्लेन्स के रूप में वहाँ पे बने गए हैं, जो काफ़ी प्रोस्परस भी हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रोस्परस हैं। इसी वजह से वहाँ पॉपुलेशन भी काफ़ी ज़्यादा है। आपको देखने को मिलेगा कि जो you Uttar Pradesh and Bihar है वहाँ पे पॉपुलेशन की जो डेंसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है। अनइवन प्लेट्यू सरफेस है, प्लेट्यू सरफेस कोई अनइवन है, काफ़ी चेंज है उसके अंदर में। कोस्टल एरियाज हैं, आइलैंड हैं हमारे, जो हमारी डाइवर्सिटी को यहाँ पे शो करते हैं। और ग्रेट वैरायटी इन क्लाइमेट है, वेजिटेशन है, वाइल्ड लाइफ है, लैंग्वेज है, कल्चर है। तो ये हमारी कम्प्लीटली डाइवर्सिटी का एक शो पीस है इंडिया की अगर हम बात करें। आप देखिए कि क्लाइमेट के अंदर भी कम्प्लीटली चेंज है। अगर एक वो जो आप स्टैंड अप कॉमेडी अगर आप फॉलो करते होगे तो उसमें बात बोली जाती है ना, मुंबई के लिए जो मौसम है वो कम्प्लीटली सेम होता है कि सर्दियाँ क्या होती हैं वो मुंबई वाले नहीं जानते। तो सेम थिंग यहाँ पे है कि जो नदर्न इंडिया है वो जब जनवरी एंड द दिसंबर का जो समय होता है उसमें जो कोल्ड है होती है वो काफ़ी कम हो, यहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम चला जाता है। वेजिटेशन है उसके अंदर वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा कि कहीं पे राइस उगाई जाते हैं, कहीं पे मिलेट्स उगाए जाते हैं। अगर हम बात करें राजस्थान एंड गुजरात की और इसमें जो सदर्न हरियाणा है वहाँ की भी अगर हम बात करें तो आपको मिलेट्स के बारे में यहाँ पे जानकारी मिलेगी कि जो मिलेट्स हैं जिसमें हम बात करें बाजरा, जिसके लिए इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स जो सेलिब्रेट किया जाएगा यूएन के द्वारा, इंटरनेशनल डिकेड भी सेलिब्रेट किया जाएगा इसके बारे में। तो जो मिलेट्स हैं उनके बारे में यहाँ हमको जानकारी मिलती है कि वे ऐसे भी जो हैं जो कम्प्लीटली कंट्री के अंदर कहीं नहीं उगाए जाते, कहीं पे कॉटन उगाई जाती है, कहीं पे जूट का कल्टीवेशन होता है, कहीं पे शुगर केन है, वाइल्ड लाइफ कम्प्लीटली डिफरेंट है, स्नो लियोपार्ड मिलते हैं कहीं पे, कहीं पे टाइगर मिलते हैं, कहीं पे हम बात करें एशियाटिक लायंस मिलते हैं। तो ये कम्प्लीटली डिफरेंट है। लैंग्वेज एंड कल्चर के बारे में तो हमने देखा है कि हमारा जो पहनावा है उसमें भी चेंज आता है, थ्रू आउट द स्टेट भी चेंज आता है, थ्रू आउट द एरिया भी चेंज आता है। तो ये सब इंडिया की यहाँ पे डेफिनेशन है, कम्प्लीटली इसकी डाइवर्सिटी की बात की गई है। इसमें बताया जाता है कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जो 23 एंड हाफ है वो इस कंट्री को कम्प्लीटली हाफ हिस्से में बांटती है। तो स्टूडेंट्स आपने कमेंट सेक्शन के अंदर बताना, इससे पहले भी मैंने जो प्रीवियस टू प्रीवियस जो चैप्टर थे उनके अंदर ये क्वेश्चन पूछा था, कुछ स्टूडेंट्स ने जवाब भी दिया था कमेंट सेक्शन के अंदर में कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन कौन से स्टेट के थ्रू पास होती है, एक बार फिर से बता देना आप, आपको दोबारा से रिवाइज हो जाएगा। तो कौन कौन से स्टेट के थ्रू पास होती है, जैसे गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट के भी कुछ स्टेट्स हैं, तो कौन कौन से स्टेट्स हैं उनके थ्रू ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो from south to north main land of India extend between the eight degree and the four four minute and thirty seven and इतना ये डाटाज हैं, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि सदर्न से नदर्न में इंडिया कितना क्रॉस करता है। वेस्ट टू ईस्ट इंडिया का जो लोकेशन है वो इस तरीके से है, 97 है बेसिकली और 68 है वेस्टर्न साइड में, तो इसके बारे में भी हमको पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप डिफरेंस देखिए कि वेस्टर्न साइड में जो इंडिया में है वो 68 क्रॉस करता है और जो ईस्टर्न साइड है वहाँ पे करता है 97। अब यहाँ पे आप डिफरेंस देखिए, डिफरेंस ऑलमोस्टली यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। डिफरेंस यहाँ पे कितने का है आप देखिए स्टूडेंट्स, डिफरेंस आपको मिलेगा थर्टी का यहाँ पर आपको डिफरेंस मिलेगा। एक डिग्री से हमने देखा था कि एक डिग्री से कितना ये होता है, फोर मिनट। तो यहाँ पे आप देखिए कि वन ट्वेंटी मिनट आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। वन ट्वेंटी आप डिफरेंस देखिए, वन ट्वेंटी मिनट का मतलब होता है कि दो घंटे। अगर आप ईस्टर्न साइड में और वेस्टर्न साइड के एरिया से अगर मैच करोगे तो जो यहाँ पे आठ बजे जो समय होता है, अगर हम इंडिया की बात करें, अगर हम इंडिया की बात करें तो जो आठ बजे जो समय होता है, जो आठ बजे जो समय होगा कहाँ पे, बेसिकली हम बात करें अरुणाचल प्रदेश में, तो यहाँ पे वो सुबह के छः बजे के समय वाला जो सूरज है वो उग रहा होगा। यहाँ पे आठ बजे के आसपास का समय हो चुका होगा, सूरज जो है काफ़ी ऊंचाई पे जा चुका होगा आसमान में। तो इसकी वजह से हमने इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है वो मैच की जो अडॉप्ट किया था, एटी टू एंड हाफ है, उसको अडॉप्ट किया गया था इंडिया के द्वारा यहाँ पे। ये स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी नॉर्थ ईस्ट के कुछ स्टेट्स हैं उनके द्वारा एक वॉइस रेज की जाती है कि जो चाय बागान टाइम था, जो अंग्रेज़ों के समय में, जो ब्रिटिश पीरियड के समय में जो चाय बागान टाइम उन लोगों ने अडॉप्ट किया था, उस टाइम पीरियड को फिर से अडॉप्ट कर दिया जाए, जिससे जो नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं वो वहाँ पे बेसिकली जो डे लाइट का जो टाइम पीरियड है उसका मैक्सिमम यूज कर सकें, ऑफिस आवर्स के अंदर में, स्कूल के टाइमिंग के अंदर में वो उसका मैक्सिमम यूज कर सकें। स्टूडेंट्स आप यहाँ पे एक वेरिएशन देखिए कि जब यहाँ रात के जब यहाँ पे छः बजेंगे शाम के, तो उस समय में यहाँ तो कम से आठ बज चुके होंगे। तो आप देखिए कि जो मैक्सिमम हम देखते हैं कि जो सर्दियों के समय में जो वेरिएशन होता है, दिन जो छोटे होने लगते हैं, दिन जो छोटे होने लगे, सूरज का जो सनसेट है वो काफ़ी जल्दी हो जाता है। तो उस समय में यहाँ पे जब टाइम पीरियड तो छः ही बज रहे हैं, पर जो अकॉर्डिंग द वहाँ पे जो कंडीशन हो चुकी है उसमें आपको देखने को मिलेगा कि रात के आठ बजे के अराउंड जितना जो अंधेरा होता है वो सब वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इस वजह से वहाँ पे जो ऑफिस आवर्स में है वो इलेक्ट्रिसिटी का ज़्यादा यूज किया जाता है, इस वजह से ये डिमांड भी आती है। तो ये आपको वेरिएशन की वजह से देखने को मिलेगा। इंडिया का जो वेरिएशन है या हमने जो देखा इतना जो डिफरेंस है, इसी वजह से इंडिया ने एटी टू एंड हाफ को अडोप्ट किया है, जो मिर्ज़ापुर से क्रॉस करती है, एटी टू एंड हाफ है जो मिर्ज़ापुर से यहाँ इंडिया में क्रॉस करती है। तो स्टूडेंट्स ये देखने को मिलता है कि अरुणाचल प्रदेश में जब सनराइज होता है तो यहाँ पे कम्प्लीटली गुजरात के अंदर अंधेरा होता है, या गुजरात के अंदर जब सनराइज होगा तो आपको देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में जो सन है वो काफ़ी ऊंचाई पे चला जाता है आसमान के अंदर में। काफ़ी ऊंचाई का मतलब ये है आठ या नौ बजे के आसपास जो टाइम पीरियड होता है वो वहाँ पे शो करता है सन। बट एक यूनिफॉर्म टाइम होने की वजह से, इंडिया के अंदर एक ही टाइम स्टैंडर्ड होने की वजह से हमको वहाँ पे जो टाइम पीरियड है वो छः ही बजे दिखाई देगा।
स्टूडेंट, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो कंट्रीज़ हैं जिनका एक्सटेंशन अगर हम बात करें कि ईस्ट टू वेस्ट ज़्यादा है, उन कंट्रीज़ ने बहुत ज़्यादा टाइम पीरियड्स अडॉप्ट किए हैं। हम बात करें यूएसए ने भी जो टाइम पीरियड्स हैं वो टू जितने भी अडॉप्ट किए हैं, 4 किए हैं, 5 किए हैं। रसिया में 8 टाइम पीरियड्स हैं, different and different time periods हैं। इंडिया ने ये इसलिए अडॉप्ट नहीं किए 2 टाइम पीरियड्स। एक तो इंडिया के जो पीपल्स हैं वहाँ लिटरेसी रेट इतना ज़्यादा नहीं है, लोग यहाँ पे कंफ्यूज ना हो जाएं, इस वजह से इंडिया ने नहीं अडॉप्ट किए हैं ये time period, 2 time periods adopt नहीं किए हैं, ये रीज़न है। आप फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि इंडिया के अंदर में टाइम पीरियड तो एक है, यूनिफॉर्म टाइम पीरियड है, ऐसे कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइम पीरियड है। जैसे रसिया के अंदर 8 है, यूएसए के अंदर 5 है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर 3 है। तो इन सब के बारे में कौन से कंट्री के अंदर कितना टाइम पीरियड है, कितने टाइम पीरियड्स उन्होंने अडॉप्ट किए हैं, उनके बारे में हाँ आप हमको बताओगे हाँ कमेंट सेक्शन के अंदर। अब हम बात करते हैं इंडिया के फिजिकल डिवीज़न की। जो इंडिया का जो फिजिकल डिवीज़न किस हिसाब से किया गया है उन सब के बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं नॉर्दर्न हिमालयाज की, जो हिमालयन जो माउंटेन रेंज हैं, माउंटेन रीजन है, उसके बारे में यहाँ बात करते हैं। जो लोफ्टी हिमालयाज हैं वो आइस से ढके हुए हैं, वो ग्लेशियर हैं, वहाँ पे नदियों का बहुत सारा ओरिजिन होता है। तो हमको हिमालयाज के बारे में यहाँ पे जानकारी मिलेगी। हिमालयाज के अंदर भी जो सबसे नदन में हिमालय होते हैं उनको ग्रेट हिमालयाज बोला जाता है। Northern is the great Himalayas और हिमाद्री जो इनको बोला जाता है। और जो सबसे सदन में होते हैं उनको बोला जाता है स्टूडेंट्स शिवालिक। तो हिमालयाज के अंदर में रेंज हैं, माउंटेन रेंजेज हैं, फोल्ड माउंटेन्स हैं। इसके अंदर में जो ग्रेट हिमालय हैं, मिडिल हिमालय हैं एंड हिमाद्रीज हैं, इन सब के बारे में जो रेंजेज हैं इनको डिवाइड कर रखा है। जब हम इलेवेंथ क्लास की जब बुक को रीड करेंगे तो उसके अंदर हम यहाँ पे बेसिकली जो कंप्लीटली डिटेल में रीड करेंगे कि कश्मीर हिमालयाज कैसे हैं, वहाँ पे जो, जो हाइट है वो कितनी है, उत्तराखंड हिमालय कैसे हैं, पंजाब हिमालय कैसे हैं, हिमाचल हिमालय कैसे हैं, अरुणाचल में, अरुणाचल प्रदेश में कैसे हैं, सॉरी स्टूडेंट पंजाब हिमालय नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में हिमालयाज कैसे हैं, सिक्किम हिमालय कैसे हैं। तो जो हिमाचल है, हिमाचल की जो रेंजेस हैं हिमालयाज की, उनमें क्या-क्या डिफरेंस है हर स्टेट के अकॉर्डिंग जिन उनको डिवाइड किया गया है। कई बहुत सारे ज्योग्राफर्स ने इनको 3 हिस्से में डिवाइड किया है, northern, middle and eastern, eastern Himalayas के रूप में। तो उन सब के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में जब हम रीड करेंगे हायर स्टैंडर्ड की बुक्स तो वहाँ पे हमको रीड करने को मिलेगा। तो स्टूडेंट्स ये देखिए आप हिमालयाज़ को जो डिवाइड कर रखा है उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। यहाँ पे आपको जो प्लेन्स के बारे में जानकारी मिलेगी, जो डेजर्ट के बारे में, ये विंध्या रेंज है हमारी, यहाँ से भी कुछ नदियाँ निकलती हैं जिसमें हम बात करें साबरमती, माही, नर्मदा, ताप्ती, ये कुछ नदी हैं जो इनके बीच से यहाँ निकलती हैं, जो अरेबियन सी की तरफ जाती हैं और डेल्टा नहीं बनाती हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हमारा ईस्टर्न जो कोस्ट लाइन है, वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट है, ईस्टर्न घाट है हमारे, इसके अलावा डेक्कन का जो प्लेट्यू है, हमारे नॉर्थ ईस्ट के एरियाज हैं। ये ज्योग्राफिकल जो इंडियन फीचर है, इंडियन जो फिजिकल फीचर्स हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। कॉन्टिनेंट हमारे जो कहाँ पे हमारा जो एक्सटेंशन है प्लेन्स का, कहाँ पे हमारा एक्सटेंशन है प्लेट्यूज का, तो उन सब के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी होनी चाहिए। आप अपने एटलास के अंदर इसको काफ़ी डिटेल में देखिए कि कहाँ कहाँ क्या क्या लोकेटेड है। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमने हिमालयाज़ के बारे में देखा जिनको तीन हिस्सों में डिवाइड कर रखा है। अब हम देखते हैं प्लेन्स के बारे में। प्लेन्स कंप्लीटली जब हिमाचल है, हिमालयाज़ रेंजेस हैं, इनके जो सदन में जो नदियों नदियों का ओरिजिन स्टेशन क्या है स्टूडेंट्स, ओरिजिन है ग्लेशियर। ग्लेशियर से ओरिजिन करती हैं मैक्सिमम जो रिवर्स हैं, जो वहाँ जो रिवर, जो अगर हम बात करें ग्लेशियर कहाँ पे हैं, पहाड़ों की जो हिल्स हैं, जो पीक्स हैं, वहीं पे जो बर्फ़ जो ढकी हुई है वही ग्लेशियर के रूप में काम करते हैं। जहाँ पे किसी भी नदी का ओरिजिन होता है, वो नदी जब साउथ में उसके न, जब हिमालयाज़ को हम हिमालयाज़ को लेफ्ट करते हुए जब सदर्न में आती हैं तो just after the southern of the Himalaya जो एरिया है वहाँ पे अपने सेडिमेंट्स को डिपॉजिट करती हैं, तो इनको बोला जाता है नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स या ग्रेट प्लेन्स के रूप में इनको जाना जाता है। एलिवियल जो रिवर है, वो जो मिट्टी है उसका यहाँ पे डिपॉजिट हुआ है। इंडस, गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा इनकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, ट्रिब्यूटरीज क्या होती हैं स्टूडेंट्स, ट्रिब्यूटरीज जो नदी के साथ में जो जॉइंट कर जाती हैं, नदी के साथ में जो जुड़ जाती हैं और बाद में नदी के प्रवाह या बहाव के अंदर ही वो अपना जो पानी है उसको रिलीज कर देती हैं, उनको ट्रिब्यूटरी बोला जाता है। एक मेजर नदी होगी, मेजर नदी के साथ में कोई जो नदियाँ जुड़ती रहती हैं उनको यहाँ उनकी ट्रिब्यूटरी बोला जाता है। रिवर के कोर्स से यहाँ डिसाइड होगा, रिवर जिस हिसाब से जा रही है, जिस डायरेक्शन में, उसके कोर्स के अकॉर्डिंग डिसाइड होगा कि कौन सी जो नदी है वो राइट में है, कौन सी यहाँ पे लेफ्ट में है। स्टूडेंट्स ये सब हमने देखा, रिवर्स यहाँ पे आती हैं, सेडिमेंट्स लेके आती हैं। यहाँ पे जो लैंड है वो काफ़ी फर्टाइल है, कल्टीवेशन काफ़ी हायर लेवल पे यहाँ पे इंटेंस कल्टीवेशन यहाँ पे किया जाता है। इसी वजह से हायर कंसंट्रेशन ऑफ पॉपुलेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। स्टूडेंट्स इसके बाद में जो एरिया आता है जो वेस्टर्न इंडिया के अंदर लोकेटेड है, इसको बोलते हैं ग्रेट इंडियन डेजर्ट। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ड्राई है, हॉट है, लैंड काफ़ी इस काफ़ी सैंडी यहाँ पे सोइल होती है। इसके अलावा बात करें वेजिटेशन यहाँ पे कम है। एक यहाँ पे एक पक्षी मिलता है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी इसके कंजर्वेशन से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क किया जा रहा है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसी एरिया में जो कच्छ का जो रीजन है, जो कच्छ का जो रीजन है वहाँ पे आपको मिलेगा कि एक मालधारी नाम की एक ट्राइब रहती है जिसने बन्नी ग्रासलैंड को यूज किया है, जो लैंड डिग्रेड हो गई है उसको रीस्टोर करने के लिए। इसी वेस्टर्न इंडिया के अंदर में आपको जानकारी मिलेगी कि यहाँ पे बेसिकली जो बहुत सारी ऐसी ट्राइब्स रहती हैं, बहुत सारी ऐसी जो कम्युनिटीज़ हैं जो एग्रीकल्चर ये जो वाइल्ड लाइफ है इनके साथ में कोऑपरेशन के साथ में रहना पसंद करते हैं, जिसमें हमको एक जानकारी मिलेगी बिश्नोई ट्राइब की कि वो जो वाइल्ड लाइफ है, या अगर हम बोल बात करें कि पेड़ों से कितना प्यार करते थे, कि जिसके बारे में आपको देखने को अमृता देवी बिश्नोई नाम की एक लेडी होती हैं जो पेड़ के चिपक जाती हैं और उसको काटने नहीं देती हैं। तो ये हमको बहुत सारा जो वेस्टर्न राजस्थान है, वेस्टर्न इंडिया है, वेस्टर्न पार्ट है इंडिया का, वहाँ पे हमको बहुत सारी जानकारी मिलेगी कि वो लोग जो ट्राइब्स हैं उनसे किस तरीके से प्यार जो वाइल्ड लाइफ है, वाइल्ड लाइफ एनिमल्स हैं, उनसे किस तरीके से अपना जो प्रॉपर उनका रिलेशन है। बिश्नोई ट्राइब के बारे में आप गूगल करके देखना, आपको बहुत सारी वहाँ पे उनके बारे में जानकारी मिलेगी कि उन्होंने जो ब्लैक जो बक है उसको प्रोटेक्शन के लिए कितना वर्क किया है उन्होंने वहाँ पे। तो ये सब आपको जानकारी मिलेगी। स्टूडेंट्स, हमारे एक फिल्म स्टार हैं सलमान खान, उनके ऊपर भी एक केस है ब्लैक बक का, जो वहाँ पे काले हिरन को मारने से रिलेटेड। तो बेसिकली जो केस उनके अगेंस्ट में जो कर रखा है वो बिश्नोई ट्राइब के द्वारा ही कर रखा है। बिश्नोई ट्राइब का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है स्टूडेंट्स, वहाँ पे हमारा जो पीसफुली जो coexistence with the wild life and wild animals के साथ में। तो ये वेस्टर्न राजस्थान की एक खासियत है, वेस्टर्न इंडिया की एक खासियत है, डेजर्ट एरिया की। वहाँ पे ऐसी ट्राइब्स मिलती हैं जो इसके एनिमल्स के, वाइल्ड लाइफ के, इनके प्रोटेक्शन के लिए, प्लांट्स के प्रोटेक्शन के लिए वर्क कर रही हैं। इसके बाद में हमको जानकारी मिलती है स्टूडेंट्स हमारे पेनिनसुला एरिया की, जो हमारा जो सदर्न एरिया है वहाँ पे जो प्लेट्यू है ट्रायंगुलर शेप में है, तीनों तरफ से यहाँ समुद्र है। यहाँ पे इनके इस रीजन के अंदर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे को काफ़ी ज़्यादा जो मिनरल्स हैं, एनर्जी रिच जो मिनरल्स हैं, उनकी आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा वहाँ पे डेंसिटी में, इंटेंसिटी में आपको यहाँ पे मिलेंगे जो हमारे इंडियन प्लेट्यू के अंदर में। सॉरी स्टूडेंट, इसके अलावा हम बात करें स्टूडेंट्स, आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पे कुछ नदियाँ भी मिलेंगी जो हमारे प्लेट्यू एरिया के अंदर कुछ नदी हैं, जिसमें हम नर्मदा नदी की बात करें, तापी नदी की बात करें, जो यहाँ पे कुछ रेंजेज बनी हैं जिसमें विंध्या है, सतपुरा है, इन रेंजेज के थ्रू ही ये नदियाँ हैं निकलती हैं, अरेबियन सी के अंदर ये जाती हैं वेस्टर्न घाट के होते हुए। यहाँ पे हमको सबसे इम्पोर्टेंट जानकारी ये मिलेगी कि वेस्टर्न साइड में जो ड्रेन करती हैं जो रिवर्स, वो डेल्टा नहीं बनाती हैं, क्योंकि एक तो उनकी लेंथ काफ़ी छोटी होती है, सेडिमेंट्स जितना लाना चाहिए रिवर, रिवर को, किसी भी रिवर को, उतना सेडिमेंट ये ला नहीं पाती हैं। इस वजह से ये रिवर जब भी समुद्र में जाने से पहले, समुद्र में मिलने से पहले डेल्टा नहीं बनाती हैं। इसमें कुछ चार नदियाँ काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, याद करना चाहिए आपको इनके बारे में, जिसमें है साबरमती, माही, नर्मदा एंड ताप्ती।
तो साबरमती, माही, नर्मदा एंड ताप्ती ये चार नदी हैं जो डेल्टा नहीं बनाती हैं। इनके अलावा और भी कुछ नदियां हैं, मेजर ये चार रिवर हैं जिसमें आपको पता होगा कि माही रिवर जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को टू टाइम कट करती है। जैसे ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है तो ये मध्य प्रदेश से इस तरीके से आती है, राजस्थान में आती है, फिर वापस ये गुजरात चली जाती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ये वन टाइम कट किया, ये टू टाइम। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को टू टाइम कट करती है माही रिवर। आपको इन रिवर्स के बारे में पता होना चाहिए। नर्मदा एंड ताप्ती के बारे में, तापी के बारे में हमने देखा कि नर्मदा एंड तापी हैं जो इन रेंजेज के थ्रू फ्लो करती हैं। इनका ओरिजिन जो प्लेस है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसी एरिया से एक रिवर और निकलती है, यमुना नदी, जो मध्य प्रदेश से निकलती है, राजस्थान में कोटा होते हुए वो फिर बाद में यमुना में जाके मिल जाती है। तो एक नर्मदा नदी, ओ सॉरी चंबल नदी यहाँ से निकलती है, चंबल नदी यहाँ से निकलती है और बाद में वो जाके यहाँ मर्ज कर जाती है। तो स्टूडेंट्स हमको यहाँ पे ये जानकारी मिलती है नर्मदा के बारे में, तापी के बारे में, ये हमको प्लेट्यूज के बारे में जानकारी मिली, पेनिनसुला जो एरिया है इंडिया का। इसके अलावा हम बात करें कि वेस्टर्न घाट, जो वेस्टर्न का जो कोस्टल रीजन है उसको वेस्टर्न घाट बोलते हैं, ईस्टर्न साइड में है जिसको ईस्टर्न घाट बोलते हैं। वेस्टर्न साइड में आपको पता लगेगा कि जो प्लेन है, जो कोस्टल प्लेन है वो काफ़ी नैरो है। ईस्टर्न साइड में जो प्लेन का जो एरिया है, कोस्टल प्लेन का जो एरिया है वो काफ़ी ब्रॉड है। उसके बिहाइंड में रीजन ये है कि जो मैक्सिमम हमको प्लेट्यू का जो एरिया है, इंडियन प्लेट्यू है, इंडियन पेनिनसुला है, उसके अंदर हमको एक जानकारी मिलेगी कि मैक्सिमम जो रिवर्स हैं उनका जो ओरिजिन स्थान है वो वेस्टर्न वेस्टर्न एरिया है। वेस्टर्न कौन सा? वेस्टर्न जो हमारा वेस्टर्न जो घाट वाला रीजन है उसी वेस्टर्न साइड से ओरिजिनेट होती हैं और ये ड्रेन कहाँ पे करती हैं? ईस्टर्न साइड में। उसके बिहाइंड में रीजन ये है कि जब इंडियन प्लेट जो यूरेशियन प्लेट से कोलिजन हो रहा था तो इंडियन प्लेट का जब वेस्टर्न वो यूरेशियन प्लेट के साथ में कोलिजन हो रहा था तो उसी समय में कोलिजन के समय में यहाँ पे हमारा जो पेनिनसुला का एक हिस्सा टूट के समुद्र के अंदर सबमर्ज हो गया। ये वेस्टर्न साइड का कुछ एरिया है वो टूट के समुद्र के अंदर सबमर्ज हो गया। इसकी वजह से हमारा जो पेनिनसुला है, जो हमारा सदर्न एरिया है, प्लेट्यू का जो एरिया है, ये लिटिल बिट टिल्टेड है। टिल्टेड किस तरीके से है? यहाँ पे जो ऊंचाई है वो ज़्यादा है, इस साइड में जो ऊंचाई है वो कम है। इस वजह से जो मैक्सिमम जो रिवर्स हैं जो वेस्टर्न साइड से ओरिजिनेट होती हैं और ईस्टर्न घाट्स की तरफ में, ईस्टर्न इंडिया के तरफ में, ईस्टर्न कोस्टल एरिया की तरफ में अपना ड्रेनेज, अपने आप को ड्रेन आउट करती हैं वहाँ पे समुद्र के अंदर, बे ऑफ बंगाल के अंदर। तो इस तरीके से भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे जब ड्रेन करती हैं तो वहाँ पे एक सबसे बड़ा डेल्टा बनाती हैं जिसको बोला जाता है सुंदरबन डेल्टा। सुंदरबन डेल्टा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वहाँ पे मैंग्रोज भी मिलते हैं, मैंग्रोज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए स्टूडेंट्स। इन सब के बारे में जब हम हायर स्टैंडर्ड की जब N C E R Ts read करेंगे तो इन सब इन सब जो टॉपिक्स हैं इनको काफ़ी डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे। यहाँ से क्वेश्चन बहुत तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं स्टूडेंट्स। जैसे पूछ लिया जाता है कि वेस्टर्न घाट्स में अगर हम बात करें, वेस्टर्न घाट्स की ऊंचाई बहुत ज़्यादा है, वो वेस्टर्न घाट्स में जो जो माउंटेन्स हैं उनकी ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा है। वहाँ पे कुछ बीच में जो पासेज भी हैं उनको घाट बोला जाता है, बोर घाट है, पाल घाट है, इस तरीके से वहाँ पे उनको बोला जाता है डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में डिफरेंट डिफरेंट नेम से। कुछ ट्राइब भी रहती हैं वहाँ पे वेस्टर्न घाट की बात करें। ऐसे ईस्टर्न घाट के जो पहाड़ हैं उनकी जो ऊंचाई है, जो माउंटेन्स हैं उनकी ऊंचाई काफ़ी कम है। वो वहाँ पे अगर हम बात करें कि इरोजन भी हो चुका है वहाँ का, काफ़ी पुरानी भी हैं। तो इन सब के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हम हायर स्टैंडर्ड की बुक्स को जब रीड करेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको यहाँ जानकारी होगी कि हमारे दो आइलैंड ग्रुप्स भी हैं, जिसमें हम बात करें कि एक हमारा अंडमान एंड निकोबार है और एक हमारा लक्षद्वीप आइलैंड है। ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, स्ट्रेटजिक स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंस भी है दोनों का। समुद्र के अंदर इनका लोकेशन होने की वजह से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हम आपको पता होगा अंडमान एंड निकोबार में हमारी जो तीनों जो कमांड है उनकी एक थिएटर कमांड है, तीनों जो विंग है हमारी डिफेंस फोर्सेज की उनकी एक थिएटर कमांड हमारी पोर्ट एंड ब्लेयर में लोकेटेड है। तो इस वजह से जो स्ट्रेटजिक कमांड है, स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस है इन आइलैंड्स की। इसके अलावा लक्षद्वीप के बारे में आपको पता होगा कौन सी डिग्री लाइन है, इनको कहाँ से क्रॉस करती है, इसके बारे में आपको एटलस में ज़रूर पता करना चाहिए कि जो लक्षद्वीप में भी different different kind of islands हैं, तो कौन से आइलैंड को एट डिग्री क्रॉस करती है, कट करती है बीच में से, कौन सी नाइन डिग्री किनको सेपरेट करती है, तो इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे टेन डिग्री है जो अंडमान निकोबार में, Andaman and the Great Nicobar को जो सेपरेट करती है, इससे रिलेटेड 2014 में क्वेश्चन था। तो इन सब के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ये हमारे जो स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस है इन दोनों आइलैंड्स की। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमने जो सुंदरबन डेल्टा है उसके बारे में देखा, लार्जेस्ट डेल्टा है वर्ल्ड का।